हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन। हमारी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आते हैं, छोटा बच्चा हो या बड़ा आदमी हो, है ना, उसको हम लोग कैसे ना कैसे मॉडिफाई करके सॉल्व कर देते हैं। फॉर example, अगर किसी स्टूडेंट के एग्जाम है, है ना, उसकी स्टडी हुई नहीं है because of any reason और दिन बहुत कम है अभी एग्जाम में, उसको any how condition exam pass करनी है, तो क्या करेगा वो रात दिन एक कर देगा, रात तक पढ़ेगा, सुबह उठने से मतलब सुबह जल्दी उठ जाएगा और पढ़ेगा उसको। या फिर कोई पर्सन है, नॉर्मली कोई बड़ा पर्सन है जो जॉब कर रहा है, है ना, तो बॉस ने किस कोई टास्क दिया है कि you need to complete this task within one week और within one month you can call, तो वो कैसे भी करके एक वीक में या एक मंथ में वो टास्क को पूरा कर लेगा, अपने प्रोजेक्ट को पूरा कर लेगा, है ना। उसके लिए बहुत हम लोग टेंशन लेते हैं, बहुत सारा मैनेजमेंट करते हैं, बहुत सारी चीजों को अवॉइड करते हैं जो टाइम पास वाली चीज होती है ना। बट कभी आप लोगों ने ये सोचा है, have you ever think कि हम लोगों ने खाना खा लिया, काम खत्म, हम लोग ने ऑक्सीजन अंदर ले लिया, इंटेक कर लिया, ब्रीथिंग कर लिया, काम खत्म। उसके बाद बॉडी में क्या-क्या चीजें होती है, खाना खाने के बाद डाइजेशन में कितना टाइम लगता है, उसके बाद एब्सॉर्प्शन, उसके बाद मेटाबॉलिज्म, उसके बाद एक्सक्रीशन, कितना टाइम लगता है, कितनी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, कभी उसके बारे में सोचा आप लोगों ने? हमारी बॉडी में जितने भी पैरामीटर्स हैं, है ना, फिर से रिपीट कर रहा हूं, जितने भी पैरामीटर्स हैं, टेम्परेचर हो, ब्लड प्रेशर हो, पीएच हो हमारे ब्लड का, हमारे ब्लड का वॉल्यूम हो, या फिर you can call, uh, osmoregulation हो, सॉल्ट का बैलेंस, वाटर का बैलेंस, वो ऑटोमेटिकली हो रहा है। हम लोग खाने के टाइम पे सोचते हैं क्या कि मेरे चपाती में इतना प्रोटीन है, इतना कार्बोहाइड्रेट है, इतना, uh, यू कैन कॉल लिपिड है, मैं इतना ही खाऊंगा और इतनी एनर्जी की मुझे जरूरत है। नहीं, हम लोग तो जितना पेट भरे उतना आने ही दो, आने ही दो, है क्या नहीं, चलने नहीं देते ना हम लोग। तो ये सब मैनेजमेंट कौन कर रहा है? हमारा हार्ट कंटिन्यूअसली बीट कर रहा है। हम लोग की बर्थ हुआ, हम लोग का बर्थ हुआ तब से लेके हम लोग मरेंगे तब तक कंटिन्यूअसली बिना थके हारे काम कर रहा है। हमारे lungs continuously exchange of gases कर रहे हैं, है ना। हमारी किडनी कंटिन्यूअसली फिल्ट्रेशन कर रही है ब्लड का। तो आप लोगों ने कभी सोचा कि without any stimuli, without any work ये एक्टिविटी ऑटोमेटिकली बॉडी में चल रही है, इसके पीछे रीजन क्या है? आप लोग बोलोगे कि सर उसके पीछे रीजन है, आ, हमारा ब्रेन, हमारा central nervous system, and along with that some factors are there. Some factors मतलब क्या रहेगा, along with your central nervous system आपकी बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट और एक सिस्टम है, that's a endocrine system, hormones. तो ब्रेन मतलब क्या सेंट्रल नर्वस सिस्टम और you can call nervous system along with your endocrine system मतलब कि hormones, ये दोनों जब मिल जाते हैं तो ये हर एक पैरामीटर्स को, एक्टिविटी को चुटकी में कंप्लीट कर देते हैं, है ना। हमें पता भी नहीं चलता है, with in fraction of second फटाफट से काम चलता रहता है। तो आज हम लोग ये देखेंगे, ये जानेंगे अच्छे से डिटेल में कि feedback mechanism क्या होता है hormones का। मतलब बेसिकली जो भी एक्टिविटीज हमारी बॉडी में चल रही है उसे hormone किस तरीके से कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेट करता है, है ना। तो उसके लिए feedback mechanism पे हमारे hormones काम करते हैं, है ना। आज हम लोग एक छोटा सा मैंने यहाँ पे example लिया है, उसके थ्रू समझने का ट्राई करेंगे कि feedback mechanism क्या है, और each and every fraction of second हमारी बॉडी में जो भी चीजें आ रही है, जो भी पैरामीटर्स रेगुलेट हो रहे हैं, कंट्रोल हो रहे हो, वो कैसे हो रहे हैं, उसको हम लोग एक छोटे से example के साथ समझने का ट्राई करेंगे। Okay, so hormonal feedback mechanism basically दो अलग-अलग टाइप की होती है। एक होता है positive feedback mechanism और एक होता है negative feedback mechanism. ठीक है, I hope आप लोगों को दिख रहा होगा और समझ में आ रहा होगा। तो लेट से कि मैं एक example लेता हूं। सबको पता है कि हमारा जो लीवर होता है, ओके, लीवर में मैक्सिमम क्या होता है, मेटाबॉलिज्म होता है। क्या होता है? मेटाबॉलिज्म रिएक्शंस बहुत सारी चलती रहती है हमारे लीवर में, डिटॉक्सिफिकेशन एंड ऑल। तो if suppose liver wants to perform metabolism, it can be any carbohydrate, protein या विटामिन कुछ भी हो सकता है। तो liver want to perform metabolism and for that metabolism liver को क्या चाहिए? लीवर को टी थ्री और टी फोर hormones चाहिए। T three and T four hormones जो कहां से निकलते हैं? From thyroid gland. Okay, basically T four hormone is your thyroxine hormone. तो अब क्या करेगा लीवर, एक प्रोटीन के फॉर्म में एक सिग्नल जनरेट करेगा और ये सिग्नल होते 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 कहां तक जाएगा? हमारे hypothallamus तक जाएगा। Because आप सब लोग जानते हैं अच्छी तरीके से that hypothallamus is supreme commander of our body. Hypothallamus हमारे pitutary gland को कमांड देता है या फिर उसको कंट्रोल करेगा, और pitutary gland हमारे बाकी ग्लैंड्स को कंट्रोल करते हैं, एंडोक्राइन ग्लैंड को। ठीक है, सो यहां से एक particular you can call signal generate हुआ और वो सिग्नल होते होते कहां तक गया? हमारे hypothallamus तक गया। ये चीज hypothallamus को पता चली कि liver wants to perform metabolism, तो hypothallamus ने क्या उसके रिस्पॉन्स में एक hormone को सिक्रेट किया, रिलीज किया। वो hormone का नाम है, मैं यहां पे लिख रहा हूं, आप लोग ध्यान से देखना, वो hormone का नाम है that's a T R H, है ना। मैंने इस तरीके से उसको लिखा वर्टिकल, इसमें टी आर एच उसका फुल फॉर्म है थायरोट्रोपिन रिलीजिंग hormone, राइट। वो कहां से निकला? हमारे hypothallamus से, और वो रिलीज होके कहां गया? हमारे एंटेरियर लोबो pitutary gland पे चला गया। आप लोग देख पा रहे हो यहां पे, है ना। सो एंटेरियर पिट्यूटरी पे अभी क्या आ गया? T R H, thyrotropin releasing hormone. जैसे ही, जैसे ही ये hormone pitutary gland को मिला, pitutary gland ने वहां से सिक्रेट किया और एक hormone जिसका नाम है, we are calling as a T S H. इसका फुल फॉर्म सब लोग जानते हैं, I think that's a thyroid stimulating hormone. Okay, फिर से रिपीट कर रहा हूं, hypothallamus ने ये सिग्नल के रिस्पॉन्स में एक hormone रिलीज किया, थायरोट्रोपिन रिलीजिंग hormone, जो एंटेरियर पिट्यूटरी को मिला, उसके रिस्पॉन्स में एंटेरियर पिट्यूटरी ने थायराइड स्टिमुलेटिंग hormone को रिलीज किया। अब ये थायराइड स्टिमुलेटिंग होते होते होते, मतलब ये पूरी एक्टिविटी ब्लड में हो रही है ना, ब्लड में हो रहा है, तो ये होते होते ब्लड के साथ कहां जाएगा? हमारे thyrod gland तक जाएगा। जैसे ही thyrod gland के पास टीएसएच आया, thyrod gland ने वहां से सिक्रीट करना स्टार्ट कर दिया, उसके फॉलिकुलर सेल्स में से सिक्रीट किया उसने T three and T, T four. Okay, T three means that's a triiodothyronine, T four means that's a tetraiodothyronine, we are also calling it a thyroxine.
उसको हम लोग थायरोक्सिन hormone ऐसा भी बोल सकते हैं। ओके, अब ये टी थ्री और टी फोर कहां चले गए? ब्लड में हो गए, ब्लड में रिलीज हो गए, सिक्रेट हो गए, है ना। और वो जाते जाते किसको मिल गए? लीवर को मिल गए। अब लीवर को जो भी रिक्वायरमेंट थी, लीवर को जो भी रिक्वायरमेंट थी मेटाबॉलिज्म करने के लिए टी थ्री और टी फोर अभी वो फुलफिल हो गई। ओके, तो ये पूरी रिएक्शन में अगर आप ध्यान से देखो तो हर चीज क्या हो रही है? स्टिमुलेट हो रही है, रिलीज हो रही है, स्टिमुलेट हो रही है, रिलीज हो रही है। यहां से प्रोटीन सिग्नल गया तो यहां से टीआरएस क्या हो गया? प्लस, मतलब क्या प्लस का साइन क्या डिनोट कर रहा है कि वो रिलीज हो रहा है, निकल रहा है, सिक्रेट हो रहा है। उसके रिस्पॉन्स में टीएसएच क्या हो गया? रिलीज हो गया, सिक्रेट हो गया। उसी के रिस्पॉन्स में टी थ्री टी फोर क्या हो गया? रिलीज हो गया, सिक्रेट हो गया। तो ये पूरे मैकेनिज्म को हम लोग क्या बोलेंगे? We are calling this particular secretory mechanism as a positive feedback mechanism. क्या बोलेंगे उसको? That's a positive feedback mechanism. ठीक है, अब क्या हुआ? कंडीशन इज दैट लाइक कि ये लीवर में मेटाबॉलिज्म करने के लिए, मतलब कि मेटाबॉलिज्म रिएक्शन फुलफिल करने के लिए जितनी रिक्वायरमेंट थी टी थ्री और टी फोर की, वो फुलफिल हो गए, कंप्लीट हो गए। अब क्या करेगा लीवर? टी थ्री और टी फोर को लेना बंद कर देगा, उसको स्टॉप कर देगा, ठीक है, उसको इनहिबिट कर देगा। तो बेसिकली टी थ्री और टी फोर कहां बढ़ जाएंगे? टी थ्री और टी फोर हमारे ब्लड के अंदर बढ़ जाएंगे, ठीक है। ब्लड के अंदर T three and T four का लेवल क्या हो जाएगा? इंक्रीज हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो बेसिकली ये ब्लड बॉडी में सर्कुलेट होगा और सर्कुलेट होते होते कहां तक जाएगा? It will go up to the site of your hypothallamus. Hypothallamus तक ये सिग्नल जाएगा। hypothallamus को पता चलेगा कि यार अभी लीवर के अंदर टी थ्री टी फोर की जरूरत नहीं है, बिकॉज जो रिक्वायरमेंट थी फॉर मेटाबॉलिज्म फुलफिल हो गई है। सो अभी जैसे ही उसको ये सिग्नल मिला कि ब्लड में टी थ्री और टी फोर का लेवल बढ़ गया है, बेसिकली hypothallamus ने क्या किया, जो टीआरएस रिलीज हो रहा था, सिक्रेट हो रहा था, उसको सिक्रेट करने से इनहिबिट कर दिया, माइनस साइन मतलब उसको इनहिबिट कर दिया सिक्रेशन को। अगर वो सिक्रेशन इनहिबिट हो गया तो बेसिकली एंटीरियर पिट्यूटरी से जो टीएसएच रिलीज हो रहा था वो भी क्या हो जाएगा? इनहिबिट हो जाएगा, सिक्रेट होना बंद हो जाएगा। जैसा ये सिक्रेट होना बंद गया, बंद हो गया तो क्या होगा? From this thyroid gland, thyroid follicles में से, फॉलिकुलर सेल में से टी थ्री और टी फोर भी सिक्रेट होना बंद हो जाएंगे, नेगेटिव हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे। So we are calling this inhibitory mechanism at each step of your endo, uh, you can call endocrine gland as a negative feedback mechanism. ये क्या रहेगा आपका? Negative feedback mechanism. Okay, so body में जब किसी की रिक्वायरमेंट होगी तो सिक्रेशन बढ़ता चला जाएगा, है ना, we are calling it as a positive feedback. और जब वो रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाएगी तो क्या होगा, वो सिक्रेशन स्टॉप होते जाएंगे, ऑफन कॉल उसका इनहिबिशन होता जाएगा, ठीक है। तो we are calling it as a negative feedback mechanism. Okay, तो ये बहुत एक छोटा सा शॉर्ट एंड स्वीट example लेके मैंने आपको बताने का ट्राई किया है कि हमारी बॉडी में जितने भी hormones है, जितने भी एंडोक्राइन ग्लैंड्स है, वो कैसे हमारी बॉडी का होमियोस्टेसिस मेंटेन करते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन मेंटेन करते हैं, या फिर यू कैन कॉल हमारे बाकी पैरामीटर्स को मेंटेन करते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज इसको शेयर करिए, उसको पूरा स्प्रेड करिए। तब तक के लिए जय हिंद।